नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Sahi Trade में। मैं हूं सचिन और आज हम बात करने वाले हैं मार्केट ओपन होते ही सवा नौ बजे मार्केट ओपन होता है तो पहले पंद्रह मिनट में हमें क्या चीज़ें करनी चाहिए और क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए इसके बारे में। सबसे पहले तो हमें न्यूज़ देखनी नहीं है, कोई भी न्यूज़ आपको देखनी नहीं है, कोई भी बिजनेस न्यूज़ हो, जी बिजनेस हो या फिर सीएनबीसी हो, आपको न्यूज़ अवॉइड करनी है इन पहले पंद्रह मिनट में। क्योंकि क्या होता है कि न्यूज़ में बहुत सारे स्टॉक के बारे में बताते हैं, मार्केट जस्ट ओपन हुआ होता है और न्यूज़ के बारे चक्कर में हम क्या करते हैं कि वो one by one one by one stock दिखाते रहते हैं कि ये ऊपर गया, ये नीचे आ गया, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें कौन सा ट्रेड लेना है, या फिर हम वहाँ पे थोड़े से आ, मतलब क्या होती है कि कंफ्यूज ही हो जाते हैं कि क्या चल रहा है मार्केट में, ये स्टॉक ऊपर जा रहा है, ये स्टॉक नीचे आ रहा है, तो थोड़ा बहुत हमें यहाँ पे दिक्कत हो जाती है। तो don't watch news, any type of news, business news देखनी नहीं है, टीवी बंद कर देना है, जो भी आप यूट्यूब पे देख रहे हो उसको बंद कर देना है और फोकस करना है अपने यस्टरडे के एनालिसिस के ऊपर। तो हमारा दूसरा पॉइंट है, यस्टरडे के जो आपके एनालिसिस किया है, स्टॉक के ऊपर रहेगा, इंडाइसिस के ऊपर रहेगा या आ, कोई भी ऑप्शन के ऊपर रहेगा, तो उस एनालिसिस को आपको एग्जीक्यूट करना है, आपको ऑर्डर पंच कर देने हैं। ऑर्डर पंच करने हैं मतलब ये नहीं कि आपने सोचा है कि ये लेवल आएगा तो उसके बाद मैं ऑर्डर प्लेस करूंगा, उस लेवल के ऊपर आपको बाय करना है तो उस लेवल के ऊपर की जो भी प्राइस है वो प्राइस का ऑर्डर आप पंच करके रखोगे, आपके स्टॉप लॉसेस के ऑर्डर आप पंच करके रखोगे, आपके जो ऑर्डर बाय करने हैं या फिर शॉर्ट पोजीशन बनानी है वो आप ऑर्डर पंच करके रखोगे, क्योंकि आप सोचोगे वो क्रॉस करेगा उसके बाद आप बाय करोगे, टाइम निकल जाएगा। इससे पहले पहले पंद्रह मिनट में ही आपने जो setup बनाया है, आपने कोई भी setup बनाया हो, आप प्राइस एक्शन के ऊपर ट्रेड कर रहे हो, आप इंडिकेटर के ऊपर ट्रेड कर रहे हो, या फिर आपने कोई चार्ट पैटर्न बनाया है और उसके बाद आप बाइंग करना चाहते हैं या शॉर्ट पोजीशन लेना चाहते हैं, तो आपको उस प्राइस के ऊपर जो भी आपका एनालिसिस होगा, जो भी आपका स्ट्रेटजी होगा, उसके यहाँ पे आपके जो ऑर्डर्स है वो पंच करके रखने हैं। पंच द ऑर्डर, जो भी स्टॉप लॉस का होगा, बाय का होगा, शॉर्ट का होगा, आप ऑर्डर प्लेस करके रखें। उसके बाद वो एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद प्रॉफिट होगा, लॉस होगा, वो तो बाद की बात है, लेकिन ऑर्डर एग्जीक्यूट होना बहुत जरूरी होता है। तीसरा पॉइंट है, don't trade anything if you don't have setup. आपका setup नहीं है, आपका जो स्टॉक है आपके setup में नहीं बैठ रहा है, आपकी स्ट्रेटजी में नहीं बैठना है, तो आप ट्रेड मत कीजिएगा, अवॉइड ट्रेडिंग और वेट कीजिएगा, पेशेंटली वेट कीजिएगा कि आपके setup में वो प्राइस कब आएगी, कौन सा स्टॉक आपके setup के हिसाब से आ रहा है, तो उसके बाद आप ट्रेड लीजिएगा। तो कुछ मार्केट में नहीं है तो वेट करो, होल्ड करो, पोजीशन को होल्ड करो, जो भी आपने प्रीवियस डे पोजीशन ली है तो उसे होल्ड करो। लेकिन अगर आपके स्ट्रेटजी में कोई स्टॉक नहीं बैठ रहा है, आपके setup में कोई स्टॉक नहीं बैठ रहा है, तो आपको वेट करना है, पेशेंसली वेट करना है और ट्रेड नहीं लेना है। अगर कोई स्टॉक आपके setup में आ जाए तो ही आपको क्या करना है, ट्रेड एग्जीक्यूट करना है और उसके बाद जो भी है वो ट्रेड में आपको बने रहना है। लेकिन कोई भी आपके पास setup में स्टॉक नहीं आ रहा है, आपका यस्टरडे का analysis जो है वो प्रॉपर वर्कआउट नहीं हो रहा है क्योंकि वहां से साइडवेज मार्केट जा रहा है, तो आप वहां पे ट्रेड अवॉइड करोगे। आप वहां पे कुछ भी ट्रेड नहीं लोगे जब तक आपके प्रॉपर setup में नहीं आता है कोई स्टॉक, तो आप वेट करोगे, होल्ड करोगे और जैसे ही आपके setup में कोई स्टॉक आ गया तो आप वहां पे ऑर्डर एग्जीक्यूट करोगे और जो भी आपकी पोजीशंस है उसको बनाओगे। लेकिन कुछ नहीं है तो वेट करो, होल्ड करो, मार्केट कहीं नहीं जा रहा है, मार्केट यहीं पे है, सिर्फ आपको थोड़ा सा पेशेंस से वेट करना होता है। तो पहला पॉइंट हमने देखा कि NEWS नहीं देखनी है। दूसरा पॉइंट हमने देखा कि यस्टरडे का analysis जो है वो प्लान एग्जीक्यूट करना है, ऑर्डर्स पंच करने हैं। तीसरा पॉइंट हमने देखा कि कोई भी अगर setup नहीं है तो मार्केट में ट्रेड मत करो, वेट करो, स्टॉक को आपके setup तक आने दो, आप स्टॉक की तरफ मत भागो, स्टॉक को आपके setup तक आना चाहिए या प्राइस को आपके setup तक आना चाहिए, तो वेट करो, उसके बाद जो है ऑर्डर एग्जीक्यूशन कर लो। चौथा पॉइंट है Random trading मत करो। NEWS में दिखा रहे हैं, NEWS तो देखनी नहीं है, फिर भी कुछ लोग होते हैं कि पहले पंद्रह मिनट में देखने के लिए मना किया है तो उसके बाद देख सकते हैं, तो उसके बाद देख के कोई आके एनालिस्ट बोल देता है कि ये स्टॉक आज बढ़ने वाला है, ये स्टॉक में आज आप ट्रेड कर लो, तो वो क्या करते हैं, Random trade लेते हैं, किसी टेलीग्राम ग्रुप से उठा लेते हैं, किसी व्हाट्सएप ग्रुप से उठा लेते हैं, कोई आता पता नहीं होता है बैकग्राउंड क्या है स्टॉक का, क्या स्टॉक में बिहेवियर चल रहा है, मूवमेंट कैसी है वो स्टॉक का, कुछ नहीं देखते हैं, Random trading करते रहते हैं। निफ्टी आज ऊपर चला गया, चलो कॉल ले लेते हैं, निफ्टी नीचे आ गया, चलो पुट ले लेते हैं। तो Random trading नहीं करनी है, आपके setup के हिसाब से जाना है, आपने जो प्लान किया है उस प्लान के हिसाब से एग्जीक्यूशन करनी है। अगर आप Random trading करोगे तो दस में से तीन स्टॉक, तीन बार आप सही हो जाओगे, लेकिन सात बार आप गलत हो जाओगे। तो Random trading अवॉइड करो, वरना लॉसेस हो सकते हैं। पांचवा पॉइंट बताता हूं कि मार्केट का मूवमेंट जो है वो देखना है, ऑब्जर्व करना है सिर्फ। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हल्के में मत लो इसको। मार्केट का जो भी मूवमेंट है, इंडाइसेस का मूवमेंट रहेगा, स्टॉक का मूवमेंट रहेगा, वो आपको वॉच करना है, ऑब्जर्व करना है। क्योंकि क्या होता है, पहले पंद्रह मिनट में मोस्टली अगर गैप अप ओपन हो जाएगा या फिर गैप डाउन ओपन हो जाएगा, तो जो ऑलरेडी ऑर्डर होते हैं सिस्टम में वो पहले पंद्रह मिनट में बहुत सारे एग्जीक्यूट होने लगते हैं। तो मार्केट में हमें बड़ी-बड़ी कैंडल्स दिखाई देती है, पहले पंद्रह मिनट में मार्केट नीचे आता है फिर रिकवर होता है। तो आपको क्या करना है, वेट करना है, वॉच करना है कि मोमेंटम किस तरफ जा रहा है, मार्केट का ट्रेंड किस तरफ जा रहा है। पहले पंद्रह मिनट में सारे ये ऑर्डर क्लियर हो जाते हैं या फिर जो एल्गो ट्रेडिंग वाले रहते हैं उन्होंने स्टॉप लॉस प्लेस करके रखे होते हैं, वो स्टॉप लॉस या तो बाय ऑर्डर होते हैं या तो शॉर्ट पोजीशन होती है। तो ये ऑर्डर एग्जीक्यूट होने लगते हैं जब मार्केट गैप डाउन या फिर गैप अप ओपन होता है। तो ये पट धीरे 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 ऑर्डर जो होते हैं वो एग्जीक्यूट होते हैं और उसके बाद क्या होता है, मार्केट वैसी मूवमेंट दिखाता है। तो हमें पहले पंद्रह मिनट में वेट करना है, वॉच करना है। अगर कोई ऐसा गैप अप और गैप डाउन ओपन हो गया तो वॉच करना है मोमेंटम कहाँ पे जा रहा है, स्टॉक का मोमेंटम कहाँ पे जा रहा है, तो उसके बाद ही हमें क्या होता है, डिसीजन लेना होता है। तो मैं मैं जो स्ट्रेटजी अपनाता हूँ, ये सारी चीज़ें तो मैं करता हूँ, पंच ऑर्डरिंग वगैरह, ऑर्डर पंचिंग वगैरह, ये सारी चीज़ें तो करता हूँ, लेकिन पहले पंद्रह मिनट में अगर कोई setup में है तो मैं ऑर्डर प्लेस करके रखता हूँ। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि आपका प्लान एग्जीक्यूट करना मतलब आप ऑर्डर जो भी प्राइस मिल रही है उसके ऊपर बाय करना, आपके स्ट्रेटजी के ऊपर ही प्राइस आपको, जो भी स्ट्रेटजी है उस स्ट्रेटजी के प्राइस के ऊपर ही आपको बाय करना है। ऐसे नहीं कि मार्केट ओपन हो गया पहले पाँच मिनट में मेरे को बाइंग ही करनी है, कफन लेके नहीं, सर पे बांध के नहीं निकले हैं कि हमें आज ट्रेडिंग करनी है। अगर कुछ नहीं मिलता है तो वेट करो, ऑर्डर पंच करके रखो, ऑर्डर आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा तो आप उस ट्रेड में चले जाओगे। वैसे तो पहले पंद्रह मिनट सिर्फ वॉच करना है मोमेंटम स्टॉक का और इंडाइसेस का, और उसके बाद ही आपको डिसीजन लेना है कि किस दिशा में मार्केट जा रहा है, उस डायरेक्शन में हमें ट्रेड लेना है या फिर जो हमने स्ट्रेटजी बनाई है वो उस डायरेक्शन में चल पाएगी या नहीं। तो ये पांच चीजें आपको पहले पंद्रह मिनट में करनी है और उसके बाद ही आप ट्रेडिंग में थोड़ा सा एक स्टेप फॉरवर्ड सीख सकोगे। तो हमेशा ये पांच चीजें याद रखो, पहले पंद्रह मिनट में करनी है आपको। और I hope आपको पूरा वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। बहुत ही छोटा वीडियो बनाया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको इस वीडियो के जरिए दी है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। धन्यवाद।